Hello and welcome friends, Google sheet सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो गूगल शीट की है। गूगल शीट में खास क्या है आइए आपको बताता हूं। देखिए यहां पर अगर कोई नंबर हमने लिखा, लाइक टू लिखा या थ्री लिखा, कुछ भी लिख सकते हैं, तो अभी फिलहाल टू लेते हैं। तो आप इसका जो square root है मैनुअल तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। मैनुअल तरीका कुछ ऐसा होगा, इस तरीके से आप कैलकुलेट करेंगे। फिलहाल मैं क्या करता हूं कि यहां पर एक फॉर्मूला होता है एस क्यू आर टी, इसको लगाता हूं, देखते हैं कि ये हमें कैलकुलेट करके देता है या नहीं। इसका मतलब होता है square root, ठीक है, ये स्क्वायर नहीं है, ये square root है, तो ये आपको square root ही बताएगा। इसका ऊपर आंसर आ चुका है, आप देख ही सकते हैं। यहाँ पे बी थ्री यानी सेल एड्रेस मैंने लिया और यहाँ पर आंसर आ चुका है एक दशमलव चार एक चार दो एक एंड what ever जो भी हो आगे बढ़ता चला जाएगा। तो एक दशमलव चार एक से हमें मतलब है। तो ये जो है टू का जो है square root है। अगर हम बात करें थ्री के square root की तो क्या आएगा, तो यहाँ पे थ्री कर देता हूं और ये देखिए ये थ्री का square root है। इसी तरह से किसी का भी आपको square root पता करना हो, लाइक सेवेंटी सेवन का पता करते हैं तो एट पॉइंट सेवन सेवन, ठीक है, क्या होगा सिक्स का या एट का square root क्या होगा, यहां पे देखते हैं। तो ये एट का square root है, ठीक है। अगर बात करें हम फोर के square root की तो ये तो जानते ही हैं टू आएगा, ठीक है। इसी तरह से कोई भी square root आपको कैलकुलेट करना हो, लाइक सिक्सटी फोर का कैलकुलेट करना है तो यहां पे देखिए ये सिक्सटी फोर का एट आ जाएगा, ये तो आपको पता ही है। तो इस तरीके से आप square root कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर पॉइंट में निकालने में दिक्कत होती है तो इस फॉर्मूले का यूज करें, आप square root कैलकुलेट कर पाएंगे।